गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज का हमारा जो अध्ययन कार्य बेटा, पाठ मानवीय करुणा की दिव्य चमक। लेखक हैं सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। बेटे, हम पहले भी पढ़ चुके हैं, आज हमारा रिवीजन वर्क रहेगा, यानी कि अभ्यास कार्य आज हम करेंगे। देखिए, मानवीय करुणा की दिव्य चमक का अर्थ मैंने बताया था बेटा, मनुष्य के मन में उत्पन्न होने वाली दया की भावना, यानी कि ये दैवीय गुणों से युक्त मानी गई है। मनुष्य के मन में उत्पन्न होने वाली दया की भावना दैवीय गुणों से युक्त मानी गई है। मानवीय करुणा की दिव्य चमक एक महत्वपूर्ण संस्मरण है। संस्मरण स्मृतियों से बनता है। स्मृतियों की विश्वसनीयता उसे महत्ता प्रदान करती है। जैसे लेखक ने फादर कामिल बुल्के को याद करते हुए उनकी यादों से जुड़ी घटनाओं को लेकर, उनकी यादों से जुड़ी घटनाओं को लेकर अत्यंत भावपूर्ण शैली में उकेरा है। देखिए, फादर कामिल बुल्के अपने आप को भारतीय कहते थे। उनका जन्म यूरोप के रेम्स चैपल शहर में हुआ था, जो गिरजों, पादरियों, संतों और धर्मगुरुओं की भूमि मानी जाती है। फादर बुल्के ने भारत को अपनी कर्मभूमि बताया। वे संन्यासी थे, लेकिन पारंपरिक अर्थों में नहीं थे। उन्हें Hindi भाषा से बहुत प्रेम था। राम की कथा से तो उनका लगाव देखते ही बनता है। फादर कामिल बुल्के के चरित्र चित्रण के बारे में हम पढ़ रहे हैं कि फादर कामिल बुल्के के हृदय में सदा दूसरों के प्रति प्रेम रहा। ईश्वर में उनकी अगाध श्रद्धा व आस्था थी। एक लंबी बीमारी के कारण जहर जहरबाद यानी गैंग्रीन एक बीमारी होती है, जो कैंसर की बीमारी होती है, उसी बीमारी के कारण उनकी मृत्यु से लेखक को गहरा शोक हुआ। लेखक को बुल्के साहब के साथ 35 वर्षों का साथ रहा। लेखक और फादर कामिल बुल्के में घनिष्ठ संबंध थे। तो वे उनको इतने लेखक उनसे इतने प्रभावित थे कि उनकी याद आते ही निराश हो जाते हैं और उनकी बातों में पवित्रता के दर्शन होते थे। वे अपने समीप के लोगों से या जो उनके जानकार थे, परिचित जो लोग थे, उनको अच्छे बुरे अवसर पर समान भाव से मिलते थे। और जब दस वर्षों के बाद किसी व्यक्ति से वो मिलते थे, उनके मिलने में वही गंध या वही प्रसन्नता महसूस करते थे, यानी कि जैसे पहले जैसा प्रेम ही उनके साथ दिखाते थे। और जिनके साथ वो रिश्ता निभा लेते थे तो भली भांति जीवन भर तक निभाते थे। फादर बुल्के संकल्प से संन्यासी थे।
किसी के दबाव से संन्यासी नहीं थे। उन्होंने Hindi भाषा को राष्ट्रभाषा का दर्जा दिलाने में अपना अथक प्रयास किया और Hindi वालों द्वारा Hindi की उपेक्षा ही उन्हें बहुत अधिक दुख पहुंचाती रही। दूसरों के घर की कुशलता पूछना तो फादर कामिल बुल्के का स्वभाव था। जैसे लेखक की पत्नी और पुत्र की मृत्यु के समय उसने जो शब्द कहे, उन शब्दों की जो शांति लेखक के दिल में बनी रही, वो किसी संत साधु के भक्ति करने से भी नहीं मिलती। फादर कामिल बुल्के दिल्ली में रहते थे और बीमार पड़े। 18 अगस्त 1982 की सुबह उन्होंने दम तोड़ दिया। तो सभी लोगों की आँखें नम हो गई और लेखक ने उनको श्रद्धांजलि अर्पित की। उन्होंने कहा कि इस धरती पर फादर फादर जो पास्कल ने कहा, इस धरती पर ऐसे रतन और पैदा हो। वहाँ जो उपस्थित सभी लोगों ने फादर को अपनी श्रद्धांजलि अर्पित की और फादर के शव को कब्र में उतार दिया। सबकी आँखें नम हो गई और इस प्रकार सबके बीच रहने वाले फादर हमेशा हमेशा के लिए चले गए। फादर जैसे छायादार, फलदार, सुगंध से भरा, सबसे अलग, सबका होकर, सबसे ऊंचाई पर मानवीय करुणा की दिव्य चमक में लहराता रहेगा। यानी कि वो सब की यादों में और लेखक के मन में सदा बना रहेगा। तो बेटा इस पाठ में हमने क्या पढ़ा कि फादर, लेखक ने फादर कामिल बुल्के को स्मरण करते हुए कहा कि फादर को याद करना तो एक उदास साथ संगीत के सुनने के समान है और जो भी व्यक्ति उनसे मिलता था सबको शांति और सुकून मिलता था। फादर सदा ही वात्सल्य और करुणा के भाव से परिपूर्ण रहते थे। उनका व्यवहार सबके साथ अच्छा था और लेखक के साथ तो फादर के पारिवारिक संबंध थे। और जब कोई भी उनके परिवार में उत्सव मनाया जाता था तो उनको बड़े भाई और पुरोहित की भांति उन सबको आशीष दिया करते थे। तो फादर की जो लेखक, फादर को लेखक ने देवदारू की छाया के समान बताया है। उनके मन में दया, करुणा, स्नेह, ममता भरी रहती थी और वो एक देवदारू के समान छाया देने वाला, शीतलता प्रदान करने वाला माना है। तो बेटा इसमें हमें क्या सीख मिली है कि हमें अपने मातृभूमि से असीम प्यार करना चाहिए। हमें अपने भारतवासियों को विदेश में बसने का लोभ को त्याग कर अपने देश की सेवा करनी चाहिए। हमें Hindi और भारत दोनों को ही भरपूर आदर करने का संदेश मिलता है। और क्या बता है कि हमें सबके साथ सम्मान भाव से रहना चाहिए, हमें एक दूसरे की यानी कि परोपकार का कार्य करना चाहिए और सबके साथ प्यार से हमें रहना चाहिए। उन्होंने क्या बताया, लोगों के जीवन में जब कोई दुख विपत्ति आए तो हमें उनके दुख और सुखों में सम्मिलित होना होना चाहिए और हमें हमेशा एक साहस और धैर्य से, सच्चे मन से भारतीय होते हुए अपने समाज में योगदान देना चाहिए। तो इस तरह मानवीय करुणा की दिव्य चमक सदा उनके चेहरे पर चमकती रहेगी। धन्यवाद बेटा।